Welcome to BeDigital. दोस्तों, आज के वीडियो में सीखेंगे uttarakhand open university में आप किस तरीके से ऑनलाइन फॉर्म भर सकते हैं। चाहे आप बीए में एडमिशन लेना चाह रहे हैं, चाहे एमए में, चाहे आप सेकंड ईयर में एडमिशन लेना चाह रहे हैं, उसके लिए आपको uttarakhand open university की वेबसाइट में आ जाना है या फिर उसका लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। आप गूगल क्रोम ओपन करेंगे और उसमें टाइप करेंगे uou और आप इस वेबसाइट में पहुंच जाएंगे। यहाँ पे आपको सबसे पहले click here to apply online का एक पोर्टल मिलेगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एडमिशन जो प्रोसेस है वो सितंबर 2021 का स्टार्ट हो चुका है और इसका जो लास्ट डेट है वो 30 नवंबर 2021 है। अर्थात यदि आप सितंबर के बैच में स्टार्ट एडमिशन लेंगे तो इसका जो एग्ज़ाम होगा वो जून या जुलाई, अगस्त, जून या जुलाई में ऑर्गेनाइज किया जाएगा। यहाँ पे आपको ऑनलाइन एडमिशन का एक लिंक मिलेगा, उस पर आपको टैप करना होगा। ऑनलाइन एप्लीकेशन का फॉर्म 5 स्टेप में पूरा करना होगा। सबसे पहले रीड द इंस्ट्रक्शन, आपको इंस्ट्रक्शन को केयरफुली रीड करना है। फिर आपको प्रोग्राम चूज़ करना है और स्टडी सेंटर चूज़ करना है। उसके बाद आपको पेमेंट करना है। पेमेंट आप डेबिट कार्ड या नेट बैंकिंग से कर सकते हैं। उसके बाद प्रिंट आउट निकालना है। फिर जो भी आप स्टडी, स्टडी सेंटर चुनेंगे वहाँ पे आपको इसका प्रिंट आउट और जो डॉक्यूमेंट है वो जमा करना होगा। उसके बाद आपको यहाँ पे एक लिंक मिलेगा ऑनलाइन एडमिशन के लिए, क्लिक here to proceed, इस लिंक पे आपको क्लिक करना होगा। कुछ बेसिक इंस्ट्रक्शन आपके सामने यहाँ दिया रहेगा, आप इसको पढ़ लीजिएगा। इसमें मेनली आपके पास एक मोबाइल नंबर होना चाहिए और एक ईमेल आईडी होना चाहिए, प्लस आपकी आइडेंटिटी प्रूफ के लिए आपके पास आधार कार्ड का जो नंबर है वो आपके पास होना चाहिए। आप इसको विस्तार से पढ़ लीजिएगा। यहाँ पे एक चेकबॉक्स दे रखा है, उस चेकबॉक्स में आपको टिक लगा देना है। फिर उसके बाद आपके पास यहाँ दो ऑप्शन आएंगे, फॉर न्यू स्टूडेंट ओनली, यदि आप पहली बार अपने आप को रजिस्ट्रेशन करना चाह रहे हैं तो फॉर न्यू स्टूडेंट ओनली में आप क्लिक करेंगे। यदि आप ऑलरेडी बी ए सेकेंड ईयर में एडमिशन लेना चाहते हैं या फिर एम ए सेकेंड ईयर में एडमिशन लेना चाहते हैं या सेकेंड ईयर में सेकंड सेमेस्टर में एडमिशन के लिए आपको इस लिंक पे क्लिक करना होगा। admission form को भरने से पहले आपके पास कैंडिडेट की फ़ोटोग्राफ्स आपके पास होनी चाहिए और उसके बाद कैंडिडेट के सिग्नेचर आपके पास होने चाहिए। ये दोनों आप मोबाइल से ही खींच सकते हैं। उसके बाद टेंथ की मार्कशीट और सनद की फ़ोटो भी आपके पास होनी चाहिए, प्लस इंटर की मार्कशीट और सर्टिफिकेट की फ़ोटो भी आपके पास होनी चाहिए। एलिजिबल डॉक्यूमेंट की बात करें तो यदि आप बीए में एडमिशन ले रहे हैं तो एलिजिबल डॉक्यूमेंट आपका इंटर हुआ। यदि आप एमए में एडमिशन ले रहे हैं तो आपका eligible document BA final year का मार्कशीट एलिजिबल डॉक्यूमेंट होगा। उसके बाद सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म आपको यहाँ से डाउनलोड करना पड़ेगा। डाउनलोड करने का एक लिंक दे रखा है, इसको डाउनलोड करने के बाद आप इसका प्रिंट आउट निकालेंगे। प्रिंट आउट निकालने के बाद उसको आपको भरना पड़ेगा। मैं आपको दिखा देता हूँ कि कैसे वो फॉर्म दिखता है। यहाँ पे आप जैसे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद ये फॉर्म आपका डाउनलोड हो जाएगा और डाउनलोड होने के बाद कुछ इस तरीके का दिखेगा। यहाँ पे आपको सबसे पहले आपको आवेदक की घोषणा में सबसे पहले आपको यहाँ पे अपना नाम डालना होगा, फिर अपना फादर्स नेम हिंदी में लिखना है, फिर यहाँ मदर्स नेम आपको हिंदी में लिखना है। उसके बाद यहाँ पे आवेदक के सिग्नेचर आपको यहाँ पे करने होंगे। यहाँ पे आप सिग्नेचर कर देंगे, फिर आपका जो नाम होगा और पूरा पता आपको यहाँ पे डालना होगा। उसके बाद सेम थिंग्स आपको इंग्लिश में करना होगा। इंग्लिश में आप यहाँ इंग्लिश में नाम लिखेंगे, इंग्लिश में फादर्स नेम और मदर्स नेम यहाँ लिखने के बाद यहाँ सिग्नेचर करेंगे और उसके बाद आपको यहाँ पे अपना नाम और एड्रेस यहाँ पे लिखना होगा। लिखने के बाद फिर इसका आप जो है इसका फ़ोटो खींच लेंगे और इसको भी आपको अपलोड करना होगा।
उसके बाद आपको सत्र चूज़ करना होगा, यहाँ आप क्लिक करेंगे तो आप सितंबर में एडमिशन लेना चाह रहे हैं तो सितंबर 2021 में टैप कर देंगे। उसके बाद आपको रीजनल सेंटर चूज़ करना होगा। अब आपका जो रीजनल सेंटर होगा वो आपके अनुसार आप चूज़ कर सकते हैं, जिस भी डिस्ट्रिक्ट में आप रहते हैं, जो अभी आपका नज़दीकी सेंटर होगा वहाँ आप चूज़ कर लेंगे। चूज़ करने के बाद फिर आपको प्रोग्राम चूज़ करना होगा कि आप कौन से प्रोग्राम में एडमिशन लेना चाहते हैं। ये सारे प्रोग्राम की लिस्ट आपको यहाँ मिल जाएंगी। तो जो भी प्रोग्राम होंगे, जो भी आपको कोर्स में एडमिशन लेना है उसमें आपको टिक करना होगा। तो बेसिकली हम बीए में एडमिशन के लिए फॉर्म भर रहे हैं तो यहाँ बीए ऑफ आर्ट्स सेलेक्ट कर ले रहे हैं। फिर आपको यहाँ सर्च ऑप्शन में टैप करना होगा। सर्च ऑप्शन में टैप करने के बाद आपको यहाँ एलिजिबिलिटी इन्फॉर्मेशन देखने को मिलेगा। यहाँ पे आप बीए में एडमिशन ले रहे हैं तो यहाँ आपका एलिजिबल एलिजिबिलिटी में यहाँ टेन प्लस टू होगा। यदि आप एमए में एडमिशन ले रहे हैं तो यहाँ आपको बीए यहाँ दिखाई देगा। तो उसके बाद आपको पेज को स्क्रॉल करना है और यहाँ पे एलिजिबिलिटी डिटेल में आपको यहाँ दिखाई देगा इंटर। उसके बाद आपको यहाँ सीबीएसई या बोर्ड जो भी होगा आपको यहाँ पे चूज़ करना है। ईयर ऑफ पासिंग, जिस भी ईयर में आपने इंटर पास किया है, परसेंटेज जो भी था इंटर में आपका, डिवीज़न यहाँ लिखना होगा। उसके बाद सब्जेक्ट, आपको इंटर में जितने भी आपके सब्जेक्ट थे, फाइव सब्जेक्ट थे तो फाइव सब्जेक्ट आप कॉमा कॉमा डाल के यहाँ लिख देंगे। उसके बाद आपको यहाँ एक चेक बॉक्स मिलेगा, चेक बॉक्स में आपको यहाँ पे टैप करना होगा। टैप करने के बाद फिर आपके, आपको यहाँ पे बाहर पे क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद आपका पेज यहाँ पे खुल जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे स्टडी सेंटर चूज़ करना होगा। जिस भी स्टडी सेंटर में आप अपना अध्ययन करना चाह रहे होंगे या पेपर देना चाह रहे होंगे उसको आप चूज़ कर लेंगे। चूज़ करने के बाद फिर आपके सामने स्टूडेंट प्रोफाइल इन्फॉर्मेशन आ जाएगा। स्टूडेंट प्रोफाइल इन्फॉर्मेशन में आपको सबसे पहले यहाँ पे ईयर ऑफ सेमेस्टर, आप यदि आप बीए में एडमिशन ले रहे हैं तो आपको यहाँ पे, क्योंकि जो बीए का कोर्स है वो फर्स्ट ईयर मतलब वन ईयर का ही कोर्स है, उसमें सेमेस्टर एग्जाम नहीं होंगे, तो यहाँ फर्स्ट ईयर यहाँ लिखा रहेगा। एग्जाम सिटी आपको परीक्षा शहर चूज़ करना है तो यहाँ पे स्क्रॉल करेंगे, जो भी आपका परीक्षा शहर होगा तो यहाँ से आप चूज़ कर लेंगे उसको। फिर आपको स्टडी मीडियम आपको सेलेक्ट करना पड़ेगा, आप स्टडी मीडियम में हिंदी चूज़ कर लेंगे। उसके बाद आपको अपना नाम यहाँ टाइप करना है, फिर मिडिल नेम टाइप करना है, लास्ट नेम आपको टाइप करना है हाई स्कूल प्रमाण पत्र के अनुसार। फिर आपको यहाँ पे नाम हिंदी में यहाँ पे टाइप करना है। हिंदी में टाइप करने के लिए आपको यहाँ पे भी टाइप कर सकते हैं या फिर गूगल इनपुट टूल्स की हेल्प से आप हिंदी में टाइप यहाँ कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आपको फादर्स नेम टाइप करना है, मदर्स नेम यहाँ पे टाइप करना है। उसके बाद आपको लिंग यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। फिर आपको जन्मतिथि यहाँ पे टाइप करना है। उसके बाद आपको मोबाइल नंबर यहाँ पे टाइप करना है। मोबाइल नंबर की एबिलिटी आप चेक कर लेंगे क्योंकि एक ही मोबाइल नंबर से एक ही रजिस्ट्रेशन आपका हो सकता है। फिर आपको एक वैलिड ईमेल आईडी यहाँ पे प्रोवाइड करना होगा। उसके बाद आप यहाँ पे नेशनलिटी सेलेक्ट कर लेंगे। नेशनलिटी में आपको आपके पास Aadhaar card, passport, ration card और PAN card, driving licence, voter card, इसमें से कुछ भी आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आपको आधार नंबर डालना होगा, आधार नंबर डाल देंगे यहाँ पे। उसके बाद आपको यहाँ पे नेशनलिटी सेलेक्ट करना होगा। नेशनलिटी में आप इंडियन सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद स्टेट ऑफ डोमिसाइल, जिस भी राज्य का आपका डोमिसाइल है तो आपका डोमिसाइल सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद हैंडीकैप यदि है तो यस अथवा नो सेलेक्ट कर लेंगे। रीजन सेलेक्ट कर लेंगे, कौन से रीजन में आप आते हैं, रूरल, अर्बन। यदि आप ग्रामीण क्षेत्र में तो रूरल चूज़ कर लेंगे, यदि आप शहरी में तो अर्बन चूज़ कर लेंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे इकोनॉमिक क्लास में एपीएल, बीपीएल जो भी आपका राशन कार्ड होगा अंत्योदय, तो आप उसको चूज़ कर लेंगे। उसके बाद लाइवलीहुड स्टेटस, आजीविका का जो साधन है आपका, यदि आप बेरोजगार हैं तो अनएम्प्लॉयमेंट, यदि रोजगार में तो एम्प्लॉयमेंट।
uou के एम्प्लॉय है तो थर्ड ऑप्शन, और सेल्फ सेल्फ एम्प्लॉयड है तो चौथा ऑप्शन, और हाउस वाइफ है तो पांचवा ऑप्शन आपको चूज़ करना होगा। उसके बाद आपको मैरिड स्टेटस में आप सेलेक्ट कर लेंगे कि आप मैरिड है कि अनमेरिड है। उसके बाद यहाँ पे आप कैटेगरी चूज़ कर लेंगे। कैटेगरी में आप जनरल में आते हैं, शेड्यूल कास्ट में आते हैं। उसके बाद कम्युनिटी, जो भी आपका समुदाय है, हिंदू मुस्लिम, तो आप यहाँ से चूज़ कर लेंगे। आजीविका प्राप्त है या तो नहीं, नहीं तो यहाँ पे आप देखेंगे कि आप कौन से कर्मचारी, यदि आप स्टेट गवर्नमेंट के कर्मचारी है, सेंट्रल गवर्नमेंट के कर्मचारी है, तो आपको यहाँ पे यदि आप प्राइवेट सेक्टर में काम करते हैं तो यहाँ पे आपको उसको चूज़ कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पे कारागार का कैदी, कारागार में निर्मित विश्वविद्यालय के अध्ययन केंद्र में नामांकन यदि आप है तो यस कर देंगे, अदरवाइज इसको नो ही रहने देना है। फिर आपको आपका अपना कंप्लीट एड्रेस आपको यहाँ फिल करना होगा। कंप्लीट एड्रेस यहाँ पे भी और यहाँ पे भी आप फिल कर सकते हैं। फिर इस सिटी चूज़ करना है, राज्य चूज़ करना है, पिन कोड आपको डालना है और कंट्री आप यहाँ इंडिया सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद आपको नीचे आ जाना है। उसके बाद आपको क्लास टेंथ का जो क्वालिफिकेशन है वो डालना होगा। सबसे पहले क्लास का नाम आपको डालना होगा, कौन सी ईयर में आपने पास किया, बोर्ड और परसेंटेज, उसके बाद अपना डिवीज़न, फिर उसके बाद आपको मेन सब्जेक्ट में आपके क्लास टेंथ में जो भी सब्जेक्ट थे पाँच के पाँच सब्जेक्ट यहाँ पे डालना होगा। उसके बाद ऐड क्वालिफिकेशन का जो टैब है उस टैब की सहायता से आप इंटर का भी यहाँ पे डाल देंगे यदि आप बीए में एडमिशन ले रहे हैं। यदि आप एमए में एडमिशन ले रहे हैं तो यहाँ पे आपको बीए तक की क्वालिफिकेशन ऐड करनी होगी। उसके बाद आपको यहाँ पे नो ही रहने देना है। उसके बाद आपको स्टूडेंट इमेज आपको यहाँ चूज़ फाइल ऑप्शन का क्लिक में करके यहाँ पे आपको अपलोड करना होगा। और उसके बाद अपलोड सिग्नेचर में आपको चूज़ फाइल ऑप्शन का यूज़ करके आपको सिग्नेचर अपलोड करना होगा। जो सिग्नेचर का जो साइज़ है वो पाँच से लेकर पैंतीस के बी तक आपका हो सकता है। उसके बाद आपको हाई स्कूल का जो मार्कशीट है या जो सनद है उसको यहाँ पे अपलोड करना होगा। उसके बाद इंटर का जो सनद है उसका अपलोड करना होगा, उसकी जो साइज़ है पाँच से लेकर पाँच सौ के बी तक है। एडमिशन एलिजिबिलिटी डॉक्यूमेंट में आप विशेष ध्यान देंगे। यदि आप बीए में एडमिशन ले रहे तो एडमिशन एलिजिबिलिटी डॉक्यूमेंट यहाँ पे आपका इंटर माना जाएगा। आप यहाँ इंटर का सनद आपको यहाँ अपलोड करना होगा। यदि आप एमए में एडमिशन ले रहे हैं तो यहाँ पे आपको बीए फाइनल ईयर का मार्कशीट जो है अपलोड करना होगा। उसके बाद डिक्लेरेशन फॉर्म में जो आपने प्रिंट आउट निकाल के जिसमें आपने साइन किया था वो यहाँ पे अपलोड करना होगा। इसकी भी साइज़ है ये पाँच से लेकर पाँच सौ के बी तक हो सकती है और जो इसका फॉर्मेट है वो जे पी जे फॉर्मेट में आपको अपलोड करना होगा। फिर आपको यहाँ प्रीव्यू ऑप्शन मिलेगा। प्रीव्यू ऑप्शन में आप इसको प्रीव्यू भी देख सकते हैं कि कौन कौन सी चीज़ें आपने अपलोड की है। उसके बाद यहाँ पे नीचे टैब है डाउन डन एंड नेक्स्ट का, इस पर आपको टैप करना होगा। आप यहाँ देख सकते हैं हमने टेंथ और इंटर का जो है डिटेल यहाँ भर दिया है। यहाँ पे आपको अपडेट ऑप्शन में मिलेगा, यदि आप गलत भर चुके हैं तो यहाँ अपडेट भी कर सकते हैं और फिर डिलीट भी कर सकते हैं। यहाँ ऐड क्वालिफिकेशन का ऑप्शन भी है, यहाँ पे आप बीए या अदर किसी भी क्लास का क्वालिफिकेशन यहाँ ऐड कर सकते हैं। आप यहाँ देख सकते हैं कि हमने जो है जितने भी डॉक्यूमेंट है वो हमने फ़ोन के द्वारा ही अपलोड किया है। यदि आपको भी सीखना है कि फ़ोन के द्वारा कैसे अपलोड करना है डॉक्यूमेंट को, तो आप वीडियो के अंत में हम इसको बताएंगे कि किस तरीके से आप अपलोड कर सकते हैं फ़ोन के द्वारा उसको फ़ोटो खींच के और कौन से साइट से आप उसको कंप्रेस कर सकते हैं। सारा डिटेल फुलफिल करने के बाद आपको यहाँ चेक मोबाइल एबिलिटी पे क्लिक करना होगा। उसके बाद आपके मोबाइल पे एक ओटीपी आएगा, आपको यहाँ ओटीपी डाल के एंटर ओटीपी ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा, जहाँ आपको सबसे पहले कोर्स या फिर सब्जेक्ट चूज़ करना होगा। तो यहाँ पे अगर आप बीए फर्स्ट ईयर का एग्ज़ाम आप देना चाह रहे हैं तो एनवायरनमेंट स्टडीज़ में आपको ये ऑप्शन, ये सब्जेक्ट आपको लेना ही पड़ेगा। उसके बाद आप इसमें से जो भी सब्जेक्ट आप चूज़ करेंगे तो यहाँ ध्यान रखेंगे कि जैसे एक ही सब्जेक्ट है, जैसे ये वाला देखिए 102 और 102, तो ये यदि इतिहास आपको लेना है तो दोनों पेपर आपको इसमें से लेना पड़ेगा। उसी प्रकार से ये 102, 102 जो शिक्षा एवं समाज और निर्देशन एवं परामर्श है, तो ये शिक्षा शास्त्र जो विषय लेके करना चाहते हैं तो आपको दो पेपर देना पड़ेगा। कुल मिला के बीए फर्स्ट ईयर में आप एडमिशन ले रहे हैं तो सब्जेक्ट का विशेष ध्यान रखिएगा, क्योंकि उसमें हर सब्जेक्ट में आपको दो पेपर देने पड़ेंगे। तो जो भी सब्जेक्ट आपको यहाँ चूज़ करना होगा तो वहाँ से आप उसको चेक बॉक्स लगा देंगे। जैसे आप यहाँ देख सकते हैं हमने यहाँ चूज़ कर लिया है। कुल मिला के छः सब्जेक्ट है और एक कंपलसरी सब्जेक्ट एनवायरनमेंट का है, वो आपको चूज़ कर लेना है। उसके बाद वेरीफाई सब्जेक्ट में आप क्लिक कर देंगे और उसके बाद व्यू एडिशनल फ़ीस में आपको क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ दिखा देगा कि कितनी टोटल फ़ीस जमा हो रही है। फिर आपको डन एंड नेक्स्ट पे क्लिक करना होगा। आपके सामने पेज को रिव्यू करने का ऑप्शन आ जाएगा। आप इसको ध्यान से रिव्यू कर लेंगे, जो भी आपने डॉक्यूमेंट अपलोड किए होंगे, जो भी आपने इन्फॉर्मेशन डाली होगी, उसको आप ध्यान से एक बार चेक कर लेंगे। चेक करने के बाद यदि आपको कोई गलत लगता है तो आप प्रीवियस का जो बटन दे रखा है नीचे, इस प्रीवियस बटन में टैप करके आप पीछे जाके इसको एडिट भी कर सकते हैं। यदि आप पूरी तरह संतुष्ट हो जाते हैं कि नहीं है मुझे फी, फीस पेमेंट करना है, तो फीस पेमेंट के लिए करने के लिए यहाँ पे दो ऑप्शन है, पे पेटीएम का एक गेटवे दे रखा है और दूसरा दे रखा है बैंक ऑफ बड़ौदा का। तो आप डेबिट कार्ड से भी यहाँ कर सकते हैं किसी का भी। तो हम यहाँ बैंक ऑफ बड़ौदा वाला सेलेक्ट कर ले रहे हैं। उसके बाद आपको नेक्स्ट डन एंड नेक्स्ट पे क्लिक करना होगा। फिर आपको नीचे एक मेक पेमेंट का ऑप्शन दे रखा है, यहाँ पे दोबारा से आपको टैप करना होगा। फिर आपके सामने बैंक ऑफ बड़ौदा का गेटवे खुल जाएगा। तो यहाँ पे ये आवश्यक नहीं है कि आप बैंक ऑफ बड़ौदा का गेटवे यूज़ करें तो बड़ौदा का ही आपका अकाउंट होना चाहिए। आपका अकाउंट किसी भी बैंक का हो, आप बैंक ऑफ बड़ौदा गेटवे से आप पेमेंट कर सकते हैं। पेमेंट करने के लिए आपके पास ऑप्शन है चार, credit card, debit card, net banking और यूपीआई। तो हम यहाँ यूपीआई सेलेक्ट करते हैं और यूपीआई सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ वर्चुअल पेमेंट एड्रेस यहाँ डालना पड़ेगा। उससे पहले आपको ये जो कैप्चा कोड है, कैप्चा डालना पड़ेगा, फिर पे now option पर क्लिक करना होगा। फीस पेमेंट करने के बाद आपको वहीं पे पेज के नीचे प्रिंट आउट का ऑप्शन मिलेगा, आप उसको प्रिंट आउट अपने पास रख सकते हैं। और यदि आपको प्रिंट आउट नहीं निकाल पाते हैं तो आपको यहाँ मेन पेज पे आ जाना है और यहाँ पे एक स्टूडेंट कॉर्नर का जो एक टैब दे रखा है, इस टैब पे आपको क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद आप यहाँ देख सकते हैं बहुत सारी एप्लीकेशन यहाँ दे रखी है। एप्लीकेशन स्टेटस आप यहाँ से देख सकते हैं, रीप्रिंट यहाँ से कर सकते हैं, स्टडी सेंटर चेंज कर सकते हैं, आईडी कार्ड प्रिंट करवा सकते हैं, अप्लाई फॉर एनओसी का ऑप्शन इसमें दे रखा है, स्टूडेंट इन्फॉर्मेशन चेंज यदि आपको करना है तो ये वो भी यहाँ से कर सकते हैं, और एग्जाम सिटी चेंज करना है वो भी यहाँ से कर सकते हैं, डाउनलोड एक्नॉलेजमेंट यदि आपको करना है तो ये सारी फंक्शन आप यहाँ से कर सकते हैं खुद। उसके बाद आपको अपने स्टडी सेंटर में जाना होगा और जाके ये प्रिंट आउट दे के आप जो है अपनी बुक्स वगैरह लेके आ सकते हैं। तो मिलते हैं अगले एक ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, बाय बाय।